हेलो एवरीवन, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है ऑर्डर। ऑर्डर जो है वो टेंथ प्रिंसिपल है फेयोल का। हम fourteen manage fourteen principle of management की सीरीज चला रहे थे जिसमें हम टेंथ प्रिंसिपल पे पहुँच चुके हैं। यहाँ पे जो ऑर्डर है इसका मतलब इंस्ट्रक्शन वाला ऑर्डर नहीं होता है। यहाँ पे ऑर्डर मतलब होता है एक पर्टिकुलर सिस्टमेटिक वे में, सीक्वेंस में, ठीक है। कोई भी चीज़ ऑर्डर में होना, लाइन से होना, पर्टिकुलर प्रॉपर वे में होना, स्पेसिफिक तरीके से होना। A company should maintain well defined work order to have a favourable work culture. अगर कंपनी को फेवरेबल वर्क कल्चर चाहिए तो उसको क्या करना चाहिए कि जो वर्क है उसको अच्छे से डिफाइन करो, उसको एक ऑर्डर, वर्क को एक ऑर्डर में डिफाइन करो, बताओ एक ऑर्डर में किस तरीके से काम होना चाहिए। ये जो ऑर्डर वाला काम है ये पॉजिटिव एनवायरनमेंट क्रिएट करेगा वर्क प्लेस पे, जिससे कि जो प्रोडक्टिविटी है वो भी इंक्रीज होगी, पॉजिटिव वे में प्रोडक्टिविटी इंक्रीज होगी। It means the practice of a place of everything and everything in its place. मतलब हर एक चीज़ के लिए पर्टिकुलर जगह होना चाहिए, हर एक चीज़ के लिए पर्टिकुलर स्पेसिफिक ऑर्डर में होनी चाहिए वो सारी चीज़ें। This principle refers to the aspect of material order and social order. ये जो प्रिंसिपल है वो किस एस्पेक्ट में होता है? मटेरियल ऑर्डर में और सोशल ऑर्डर में। In order to maintain material order a specific place should be fixed for each of the physical resource available in the organisation. किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में कोई भी चीज़ें हैं जो फिजिकली अवेलेबल है, जिसको आप छू सकते हो, देख सकते हो, जो फिजिकली अवेलेबल है, सपोज फाइल है या कोई अलमारी है या जो स्टाफ है, ठीक है, वो सब फिजिकली अवेलेबल है, तो उनके लिए एक स्पेसिफिक प्लेस होनी चाहिए, एक स्पेसिफिक फिक्स प्लेस होनी चाहिए ताकि वो वहाँ पे वो चीज़ रख सके। जैसे स्टाफ है तो उनके लिए एक पर्टिकुलर प्लेस होना चाहिए कि यहाँ पे बैठ के वो काम कर सके, कि वो पर्टिकुलर स्टाफ के लिए ही काम हो। तो ये होता है material order. Social order means that its employees in organization should be assigned a specific individual place of work like fixed table, a cabin room, etc. where the employee should be available during work hours. मैंने दोनों को मिक्स कर दिया था, मटेरियल को और सोशल को। मटेरियल में नॉन लिविंग थिंग्स आएंगी, सोशल ऑर्डर में आएगा लिविंग थिंग्स आएंगी, कि जो एम्प्लॉयज़ हैं उनका स्पेसिफिक प्लेस होनी चाहिए काम करने के लिए, कि उनको एक टेबल दो, कैबिन दो, क्यूबिकल दो या फिर कोई रूम दो जहाँ पे वो काम कर सकें। तो प्रॉपर ऑर्डर में होना चाहिए। इसका इफेक्ट क्या रहेगा? ये कोऑर्डिनेशन को फैसिलिटेट करता है, जो रिसोर्सेज हैं वो ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन होंगे और सिस्टमेटिक वर्क वर्क काम करेगा। वर्किंग जो भी ऑर्गेनाइजेशन में वो सिस्टमेटिक होगी। इसमें एग्जांपल देके रखा है स्कूल का। स्कूल में क्या होता है कि हर एक टीचर को स्पेसिफाई प्लेस दे के रखते हैं, ठीक है। कौन, जैसे प्रिंसिपल का रूम अलग रहेगा, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर का रूम अलग रहेगा, वाइस प्रिंसिपल का अलग रहेगा, डिपार्टमेंट का जो हेड है उनका अलग रहेगा। वहाँ पे जो लोग काम करते हैं, जैसे कि जो भी दीदियाँ रहती हैं, बाइयाँ रहती हैं, उनके लिए एक अलग जगह रहेगी। इसके अलावा अगर स्पोर्ट्स रहता है तो उसमें स्पोर्ट्स के जितने भी इक्विपमेंट्स है, बॉल हैं और जितने भी इक्विपमेंट्स हैं वो सारी एक अलग जगह पर रहेंगी। तो ये पर्टिकुलर ऑर्डर में हो रहा है, प्रॉपर सीक्वेंस में हो रहा है, पर्टिकुलर ऑर्डर में हो रहा है, सब चीज़ सिस्टमेटिक है। लाइब्रेरी में जाएंगे तो हर एक चीज़ आपको सिस्टमेटिक मिलेगी, अवेलेबल रहेगी लाइब्रेरी में हर चीज़। तो ये एग्जाम्पल है ऑर्डर का।